हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ कि अच्छे होंगे। आज हम स्टार्ट करेंगे class 11 इंग्लिश का फर्स्ट चैप्टर, वो भी प्रोज सेक्शन का, the portrait of a lady. The portrait of a lady, जैसा कि आप लोगों को स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, the portrait of a lady first chapter है आपका। चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपका इंग्लिश सिलेबस पूरा चेंज हो चुका है, पूरा NCERT Pattern हो चुका है। तो जो सीबीएसई बोर्ड में बुक्स चलती थी वो आपकी बुक्स पूरी यूपी बोर्ड में ही भी उसी तरीके से चलेंगी। तो इसमें जो आपकी बुक्स हैं वो आपकी थ्री होंगी। बुक्स के बारे में डिस्कस करेंगे और थोड़ा, अ, कितने चैप्टर्स डिक्रीज़ हुए हैं उनके बारे में डिस्कस करके उसके बाद हम चैप्टर पे चलते हैं। थोड़ा स्पीडली देख लेते हैं कि आपकी थ्री बुक्स होंगी और वो बुक्स कौन-कौन सी होंगी वो ये देख लेंगे कि सबसे पहले प्रोज है, उसके बाद ये पोइट्री है और इसके बाद ये सप्लीमेंट्री है, स्नैपशॉट। आप इसमें देखिए कि फाइव चैप्टर आपके प्रोज में हैं और फोर चैप्टर आपके पोइट्री में हैं और फाइव चैप्टर आपके सप्लीमेंट्री में हैं। पहले थे कितने ये देख लीजिए, पहले आठ चैप्टर प्रोज में थे और आठ चैप्टर आपके सप्लीमेंट्री में थे और पाँच चैप्टर पोइट्री में थे। तो इसमें से देखो इंक्रीज़ कौन-कौन से हुए हैं, थ्री आपके इंक्रीज़ हुए हैं प्रोज में, थ्री सप्लीमेंट्री में और एक पोइट्री में आपका इंक्रीज़ हुआ है, सॉरी डिक्रीज़ हुआ है। यानी थ्री आपके चैप्टर्स ये थ्री प्रोज में हटाए गए हैं, थ्री सप्लीमेंट्री में और एक पोइट्री में रिमूव किया गया है। तो यानी आपके total chapter three three six one seven chapter पूरे डिक्रीज हुए हैं। थर्टी परसेंट आपको पता है, तीस परसेंट कोर्स हटाया गया है। तो यानी ये इसको हटाने के बाद आपके ये चैप्टर्स बचते हैं। इनका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं कि यानी फर्स्ट, अ, फाइव चैप्टर प्रोज में, फाइव चैप्टर सप्लीमेंट्री में और फोर चैप्टर आपके पोएट्री में। पहले क्या होता था, फर्स्ट ईयर में आपकी शॉर्ट स्टोरी चलती थी, जिसकी जगह पे ये है आपकी स्नैपशॉट सप्लीमेंट्री। ठीक है, अब आपको शायद समझ में आ गया होगा आपका सिलेबस। अब स्टार्ट करते हैं, आपका फर्स्ट चैप्टर है the portrait of a lady. The portrait of a lady, portrait में होता है छायाचित्र। एक पोर्ट्रेट में होता है छायाचित्र, ऑफ ए लेडी में होता है एक औरत का, एक औरत का छायाचित्र भाई खुशवंत सिंह। खुशवंत सिंह जी ने इसको लिखा है, ये इसके लेखक हैं खुशवंत जी, इन्होंने इसको और लिखा है। और इसके थोड़ा बैकग्राउंड के बारे में जान लेते हैं कि इस चैप्टर का बैकग्राउंड क्या है, कि इस चैप्टर में क्या बताया गया। सबसे पहले हमारा इस चैप्टर में ये बताया गया है कि हमारे देश की जो संस्कृति और सभ्यता है वो कहीं ना कहीं कम होती जा रही है। इसमें एक बच्चा और एक उसकी दादी होती हैं, उनके बीच में कन्वर्सेशन होता है और उसकी दादी जो होती हैं बहुत ही ज़्यादा इमोशनल हो जाती हैं इंडियन कल्चर को लेकर के, भारतीय संस्कृति को लेकर के। भारतीय संस्कृति जो है कि किस तरीके से जो बच्चे हैं इंग्लिश मीडियम को अपना करके, हिंदी मीडियम को थोड़ा रिमूव करके, उसको कम करके और इंग्लिश मीडियम को अपना रहे हैं। यानी जो है इंग्लिश मीडियम को अपनाते हुए वो अब भारतीय संस्कृति को भूलते हुए जा रहे हैं। यानी भारतीय कस्टम जो सभ्यता है, जो संस्कृति है, उसको धीरे धीरे क्या करते हैं, भूलते जा रहे हैं। इस वजह से जो लेडी है, जो उसकी दादी जी हैं, वो बहुत ही ज़्यादा, जो ग्रैंड मदर उसकी हैं, वो बहुत ही ज़्यादा दुखी हैं कि जब वो देहात में बच्चा रहता है, तो गांव में रहता है, तो सारी संस्कृति और सभ्यता उसमें होती है, लेकिन जैसे जैसे वो शहर को जाता है, उसकी जो सारी संस्कृति थी, जो भारतीय संस्कृति, जो अपने देश की संस्कृति, वो कहीं ना कहीं उसमें लॉस होती नज़र आती है, उसमें कम होती नज़र आती है। तो ये है इसका मेन थीम। चलिए स्टार्ट करते हैं। The portrait of a lady. Portrait में होता है चित्र, ऑफ ए लेडी माने एक स्त्री का, एक स्त्री का चित्र बाय खुशवंत सिंह। खुशवंत सिंह जी ने इसको लिखा है। तो इस चैप्टर के बैकग्राउंड के बारे में देख लेते हैं कि इस चैप्टर में है क्या। इसमें एक दादी जी होती हैं और उनका एक पोता होता है, वो दोनों साथ साथ गांव में रहते हैं। और जो उसका लड़का होता है, दादी जी का लड़का, यानी उसके माता पिता, जो बच्चे के माता पिता होते हैं, वो शहर में रहते हैं, वहीं अपना अर्निंग करते हैं, कमाते खाते हैं वहीं है। सुबह दादी और बच्चा क्या करता है कि सुबह बच्चा उठता है, स्नान करता है, भगवान की पूजा करता है, अर्चना करता है, और दादी भी करती हैं। और सुबह उठ करके उसके लिए खाना बनाती हैं, खाना बना करके उसको स्कूल भेज देती हैं और साथ में ही जाती हैं दादी। दादी जी जो होती हैं काफ़ी रिलीजियस सिग्निफिकेंस की होती हैं, यानी धार्मिक प्रवृत्ति की महिला होती हैं, और बच्चा भी धार्मिक प्रवृत्ति का होता है। लेकिन जैसे जैसे आ, वो सेटल हो जाते हैं शहर में, उसके बाद क्या होती है कि उसके बिहेव में चेंजेस देखती है। उसकी दादी जो होती हैं बहुत दुखी होती हैं, उस लड़के के जो व्यवहार में जो चेंजेस होता है, जो परिवर्तन होता है, उसको देख करके बहुत दुखी होती हैं, क्योंकि वो इंग्लिश मीडियम में जाता है, इंग्लिश मीडियम में जा करके वहाँ पे उसको साइंस पढ़ाई जाती है और भी बहुत से सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं, लेकिन वो जो धर्म, जो किताबें, जो पुस्तक, जो भगवान को बारे में बताने वाली वो चीज़ें, वो बिल्कुल नहीं पढ़ाई जाती। इस वजह से दादी काफ़ी ज़्यादा चिंतित होती हैं कि जो हमारे देश की संस्कृति, जो कल्चर है, जो सभ्यता है, वो कहीं ना कहीं कम होता जा रहा है। इंग्लिश मीडियम स्कूल के बच्चे जो हैं वो कहीं ना कहीं भारतीय संस्कृति, जो हमारे देश की सभ्यता है, उससे कहीं ना कहीं दूर होते जा रहे हैं। यानी सुबह उठ कर के पूजा अर्चना करना और बड़ों का आदर करना, साष्टांग प्रणाम करना, ये सारी चीज़ें वो भूलते हुए जा रहे हैं। इसी पूरे इंडियन कल्चर और सभ्यता को इसमें शो किया गया, प्रदर्शित किया गया। अब चलिए देख लेते हैं।
यहाँ से स्टार्ट करेंगे। My grandmother like everybody's grandmother was an old woman. मेरी दादी भी जो थी like every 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 grandmothers, हर किसी दादी की तरीके से वाज एन ओल्ड वुमेन माने बूढ़ी महिला थी। हर किसी दादी की तरीके से मेरी दादी भी एक बूढ़ी महिला थी। She had been old and wrinkled for twenty years that I had known her. जब से मैंने उनको देखा है बीस साल से, यानी बीस साल से जब से मैंने उनको देखा है तो उनके चेहरे पर झुर्रियाँ भरी हुई थी। कहने का मतलब झुर्रियाँ पड़ी हुई थी। बीस साल से जब से मैंने देखा है उनके चेहरे पर बिल्कुल झुर्रियाँ पड़ी हुई हैं, वो बूढ़ी हैं और वैसे की वैसी ही हैं। पीपल सैड, लोग कहते थे कि that she had once been young and pretty. लोग कहते थे कि जो दादी थी वो कभी युवती हुआ करती थी और सुंदर हुआ करती थी। प्रेटी मीन्स होता है सुंदर, यंग मीन्स होता है युवा। तो लोग कहते थे कि ये जो दा, यही दादी जो है कभी युवती हुआ करती थी, कभी युवा हुआ करती थी और कभी सुंदर हुआ करती थी। And had and had even a husband, और उनके एक पति भी था। But that was hard to believe, लेकिन ये मेरे लिए विश्वास करना बहुत ही कठिन था। यानी लोग हमसे कहते थे कि यही तुम्हारी जो दादी है कभी युवा हुआ करती थी, एक सुंदर लड़की थी, लेकिन और उनके एक पति भी था, लेकिन ये मेरे लिए विश्वास करना बहुत ही कठिन था। My grandfather portrait hangs above the mantelpiece in the drawing room. मेरे बाबा का जो चित्र था, यानी पोर्ट्रेट में होता है चित्र, हैंग मीन्स होता है लटका हुआ था, above the mantelpiece means होता है अंगीठी के ऊपर, in the drawing room, drawing room means होता है बैठक का कमरा, यानी जो बैठक का कमरा था उसमें एक अंगीठी रखी हुई थी, अंगूठी के ऊपर जस्ट बाबा की तस्वीर रखी हुई थी, तस्वीर टंगी हुई थी, हंग मीन्स होता है लटक रही थी, लटकती थी। He wore a big turban and loose lifting clothes. He wore वो पहने हुए थे, बिग तुरबान, तुरबान मीन्स होता है पगड़ी, and loose lifting cloth means होता है ढीले ढाले कपड़े, वो ढीले ढाले कपड़े और बड़ी सी पगड़ी पहने हुए थे। His long white beard cover, उनकी लंबी दाढ़ी थी, बियर्ड मीन्स होता है दाढ़ी थी, कवर्ड मीन्स होता है जो ढकी हुई थी, best part of his chest माने उनकी छाती को। मेरे जो बाबा की जो तस्वीर थी, तस्वीर में हमने देखा था कि उनकी जो दाढ़ी थी, दाढ़ी ने उनके छाती को ढक रखा था। He looked at least hundred years old, वो लगभग सौ वर्ष के दिखते थे। मैंने देखा कि उनकी जो काफ़ी बड़ी दाढ़ी थी और वो सौ वर्ष के दिखते थे। He did not look the sort of person who have a wife or children. He did not look, वो ऐसा नहीं दिखते थे कि उनके कोई पत्नी हो या बच्चे हों, यानी उनके चेहरे से तो कभी ऐसा नहीं लगता था कि उनके कभी बच्चे हुए हों और उनकी कोई पत्नी रही हो। He looked as if he would only the lost lots and lots of children's sorry grandchildrens. He looked वो ऐसा देखते थे कि जैसा कि if he could only, कि उनके हों केवल लॉट्स ऑफ लॉट्स बहुत सारे ग्रैंड चिल्ड्रंस माने पोते और पोतियाँ। उनके चेहरे से तो ऐसा लगता था कि उनके केवल पोते पोतियाँ हों, बच्चे और वाइफ कभी हों ही ना, उनके चेहरे से ऐसा लगता था। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ से कि as for many grandmother being young and pretty, as my grandmother, मेरी जो दादी थी, बीइंग यंग एंड प्रेटी, कभी युवा और युवती हुआ करती, कभी युवा हुआ करती और सुंदर हुआ करती थी। The thoughts was almost revolting, ये जो विचार थे घृणात्मक विचार थे कि मुझे नहीं लगता था, बच्चा कहता है कि दा, उसका जो पोता कहता है दादी जी का कि मुझे नहीं लगता कि हमारी दादी कभी युवा हुआ करती होंगी या सुंदर होती होंगी, इनके चेहरे से देखो तो ऐसा लगता है कि बीस साल से तो मुझे ऐसे ही दिखाई दे रही हैं। सी ऑफन टोल्ड अस, वो हमें अक्सर बताते थे कि what game she use to play in the, uh, play as a child. वो अक्सर मुझे ऑफन मीन्स होता है अक्सर बताते थे कि गेम्स माने खेलों के बारे में, वो अक्सर खेल के बारे में बताते थे। She use to play the child, जब वो बच्ची हुआ करती थी, वो मुझे अक्सर ये बताया करते थे कि मैं जब बच्ची थी तो ये खेल खेलती थी, यानी दादी जी अपने बचपन के बारे में भी बताती थी। That seemed quite absurd and undignified, ये हमारे लिए बिल्कुल असम्मानजनक था कि ऑन हर पार्ट, कि उनकी ज़िंदगी का जो एक हिस्सा था कि वो कभी युवती थी, यंग थी, युवा थी, जवान थी और सुंदर थी, जो उनके ज़िंदगी का एक हिस्सा था वो मेरे लिए एक असम्मानजनक था। ऐसा लगता था कि ये कभी थी ही नहीं। And treated like the fables, और मैं उनसे ऐसा व्यवहार करता था जैसे कि फेबल्स में होता है पहेलियाँ, पहेलियाँ मुझे दादी काफ़ी सुनाया करती थी, उनमें वो धर्म गुरुओं के बारे में बताती थी, यानी धर्म गुरु जो हुआ करते थे उनके बारे में मुझे बताती थी। तो मैं उनसे जो बिहेव करता था, जो विस-, अ, उनसे जो व्यवहार करता था, वो उन धर्म गुरुओं के बारे में जो बताती थी उनके जैसा व्यवहार करता था। मुझे ऐसा नहीं लगता था कि दादी कभी युवा थी और ये कभी सुंदर थी। प्रॉफिट्स, ये जो है आपका prophets, prophets use to tell us माने जो मुझे वो धर्म गुरुओं के, ये होता है धर्म गुरु, प्रॉफिट्स में होता है धर्म गुरु, जैसा कि वो मुझे धर्म गुरुओं के बारे में बताती थी। फिर सेकंड स्टैंजा है, sorry second paragraph, she had always been short and fat and slightly bent. She माने वो, हैड बेंट had been short में होता है छोटा, एंड फैट माने हल्का मोटी, एंड स्लाइटली बेंट माने थोड़ा झुकी हुई थी, वो थोड़ा छोटी और अब झुकी हुई थी, मतलब झुक गई थी। Her face was criss cross of wrinkling running from everywhere.
हर फेस उनका जो चेहरा पर था बस क्राइस क्रॉस में होता है टेढ़ी मेढ़ी कटी हुई, रिंकल्स में होता है झुर्रियाँ, रनिंग एवरी फ्रॉम एवरीवेयर माने हर तरीके से इधर से उधर, एवरीवेयर टू एवरीवेयर माने इधर से उधर दौड़ रही थी। उनके चेहरे पे इतनी झुर्रियाँ पड़ी थी कि ऐसा लग रहा था कि जो लाइन ने उनके जो है, जो लाइनों से उनका जो चेहरा था क्रॉस कर रहा हो, मतलब बहुत सी लाइनें उनके चेहरे पर पड़ी हुई थी, झुर्रियाँ पड़ी हुई थी उनके चेहरे पर। No we were certain she had always been, नहीं मुझे ऐसा विश्वास ही नहीं होता था कि that as we had known her, जब से मैं उनको जानता था कि मैंने, जब से मैंने उनको देखा था, जब से मैं उनको जानता था, तो मुझे विश्वास ही नहीं होता था कि वो कभी इतनी सुंदर थी, इतनी अच्छी थी, कभी इनके कोई पति भी रहा हो। अब यहाँ से old so terribly old that she could not give grown, वो ओल्ड इतना बूढ़ी हो चुकी थी, मेरी दादी जी जो थी वो इतना बूढ़ी हो चुकी थी कि सो टेरेबली इतना बूढ़ी हो चुकी थी, she could not have grown older, वो अब अब इससे ज़्यादा बूढ़ी नहीं हो सकती थी। यानी उनके जो बूढ़े होने का जो लिमिटेशन था ऐसा लग रहा था ख़त्म हो गया हो, वो इतनी बूढ़ी हो गई थी कि बिल्कुल अब उससे ज़्यादा बूढ़ी हो ही नहीं सकती थी। And had stayed at same age for twenty years. And stayed में होता ठहरी हुई थी, एट द सेम एज माने बिल्कुल एक समान एज, एक समान जो आयु थी, फॉर ट्वेंटी ईयर्स माने बीस साल से, बीस साल से वो एक ही आयु पे रुकी हुई थी। ऐसा लग रहा था कि वो अब बूढ़ी ही नहीं होंगी, इससे ज़्यादा अब कभी बूढ़ी नहीं होंगी। और बीस साल से जब से मैं देख रहा हूँ वो इतनी ही बूढ़ी हैं, यानी बीस साल से वो एक ही एज पर टिकी हुई हैं। She could never have been pretty, she could never have been pretty, वो कभी सुंदर थी ही नहीं। But she was always beautiful, लेकिन वो सुंदर सब सदैव से सुंदर थी। ये एक तरीके से ऑक्सीमोरॉन कह सकते हैं, विरोधाभास कह सकते हैं। वो कभी सुंदर थी ही नहीं और वो सदैव से सुंदर थी। She hobbled about the house in the spotless white with one hand resting on her waist balance her stoop and other telling beads of her rosary. She hobbled, hobbled means होता है कि लंगड़ा करके चलना। हॉबल्ड ये हॉबल्ड मीन्स होता है लंगड़ा करके चलना। वो लंगड़ा कर कर चलती थी। द हाउस स्पॉटलेस वाइट, और घर में वो बिना धब्बे के बढ़िया सफ़ेद कपड़ों कपड़े पहनती थी। विद वन हैंड, और अपना एक हाथ resting on her waist balance, अपने बैलेंस को बनाने के लिए, वेस्ट मीन्स होता है कलाई को और स्टूप मीन्स होता है कुबड़, उनके जो पीठ पे, बैक पे एक कुबड़ निकला हुआ था और अपने बैलेंस को बनाने के लिए एक हाथ अपने पीठ पे रख लेती थी एंड द अदर दूसरा हाथ telling beads of her rosary. Rosary means होता है माला जपना। बीड्स ऑफ हर रोजरी माने एक हाथ से वो माला जपा करती थी, यानी एक हाथ अपना बैलेंस बनाने के लिए कुबड़ वाले पीठ पे रख लेती थी और दूसरे हाथ से माला जपती थी। As silver locks were scattered untidily over her pale puckered face and her lips constantly moved in inaudible prayer. Her silver locks, उनके जो चांदनी जैसे बाल थे पीले झुर्रियों वाले चेहरे पर, पेल मीन्स होता है पीले, पकड़ पकड़ फेस में तो झुर्रियों वाले चेहरे पर, फेस पर बेढंगे तरीके से, यानी स्कैटर्ड अनटाइडली मीन्स होता है बेढंगे तरीके से, स्कैटर्ड अनटाइडली बेढंगे तरीके से फैले थे। और क्या था, her lips constantly move in the inaudible prayer, और उनके जो होंठ थे निरंतर लगातार चुपचाप प्रार्थना करते थे। इनऑडिबल मीन्स होता है जो सुनाई ना दे, कॉन्स्टेंटली लगातार मूव मीन्स होता है चलते रहते थे, उनके होंठ जो थे चलते रहते थे, लगातार भगवान की प्रार्थना करते रहते थे। Yes yes she was beautiful, हाँ वो वास्तव में बहुत सुंदर थी। She was like the winter landscape in the mountain and expanse of pure white sanctity breathing peace and contentment. वे शीतकालीन की पहाड़ी, माउंटेन में क्या होता है पहाड़ी, लैंडस्केप में होता है भूदृश्य और विंटर में होता है शीतकालीन। वे शीतकालीन पहाड़ी भूदृश्य सी दिखती थी। She was like the winter landscape in the mountains, वे शीतकालीन में पहाड़ी भूदृश्य सी थी। एंड एक्सपेंस मीन्स होता है फैली हुई थी, फॉर प्योर वाइट मीन्स होता है बिल्कुल श्वेत शांति, और प्योर मीन्स होता है बिल्कुल शुद्ध, और वाइट सैनिटी मीन्स होता है श्वेत शांति। Breathing peace, breathing peace means होता है जिसमें सांस लेना, पीस मीन्स होता है शांति में, एंड कंटेंटमेंट मीन्स होता है वातावरण, यानी संतोष का वातावरण। कंटेंट मीन्स होता है, कंटोनमेंट मीन्स होता है संतोष का वातावरण। तो था क्या कि स्वच्छ श्वेत शांत तथा संतोष वातावरण, यानी संतोष वातावरण में वो रहती थी अच्छी तरीके से, और वो ऐसा देखती थी जैसे कि वह शीतकालीन में पहाड़ी भूदृश्य सी थी। अब यहाँ से देखेंगे थर्ड, My grandmother and I were good friend, मेरी दादी और हम एक अच्छे दोस्त थे। My parents left me with her when they went to live in the city. मेरे माता पिता जब शहर गए तो मुझे दादी के पास छोड़ गए थे। And we were constantly together, और हम दोनों साथ साथ अच्छे तरीके से यानी संतुष्टिपूर्वक रहते थे। She used to wake up in the morning, वो मुझे सुबह सुबह वेकअप में सोता उठाती थी। And get up me ready for school, और मुझे स्कूल के लिए तैयार करती थी। मेरी दादी थी वो मुझे सुबह उठाती थी और स्कूल के लिए तैयार करती थी। She said her morning prayer in the monotonous, she said her morning prayer, वो सुबह सुबह प्रेयर करती थी, प्रार्थना करती थी। इन ए मोनोटोनस मीन्स होता है नीरस तरीके से। सिंग सॉन्ग माने गीत गाती थी। While she bath and dress me, जब मुझे नहलाती थी, एंड ड्रेस माने कपड़े पहनाती थी। जब वो मुझे कपड़े पहनाती थी या मुझे नहाती थी तो वो नीरस तरीके से भगवान के भजन गाती थी या गीत गाती थी। इन होप माने आशा करके दैट आई वुड लिसन, कि मैं सुनता हूँ, and get to know it by heart, और मैं उसे याद कर लूँगा। मुझे दादी जब मैं स्नान करता था, जब मैं कपड़े पहनता था, तो मुझे दादी नहलाते वक्त और मुझे कपड़े पहनाते वक्त भगवान के गीत भजन गाया करती थी, शायद इस आशा में कि वो मुझे याद हो जाएंगे, कि जो भजन मुझे याद है भगवान के वो इसको भी याद हो जाएं। लेकिन था क्या, आई लिसेंड, मैं सुनता था, बिकॉज मैंने क्योंकि I loved her voice, मुझे उनकी आवाज़ बहुत पसंद थी। मेरी दादी की मुझे आवाज़ जो थी बहुत पसंद थी, इसलिए मैं उनको सुनता था। But never bothered to learn it, लेकिन मुझे बॉदर्ड मीन्स होता है चिंता, मुझे लेकिन मुझे उसे याद करने की कोई चिंता नहीं थी। मैं उसे भजन को याद नहीं करता था और मैं सुनता इसलिए था क्योंकि मेरी दादी की आवाज़ मुझे काफ़ी पसंद थी। Then she would fetch my wooden slate which she had already washed. उसके बाद क्या करती थी, नहला करके कपड़े पहना करके मुझे एक वुडन जो लकड़ी की स्लेट थी वो दे देती थी। And she had already washed, जो बढ़िया साफ पहले से ही, ऑलरेडी मीन्स होता पहले से ही, वास्ड मीन्स साफ थी। एंड और plastered white yellow chalk, plaster means होता है पुती हुई थी, येलो चाक मीन्स होता है पीली चाक, पीली चाक ही मुल्तानी मिट्टी होती है, पहले ये मिट्टी नहीं मुल्तानी मिट्टी हुआ करती थी, उससे बढ़िया जो स्लेट थी बिल्कुल चिकनी हो जाती थी और अच्छी हो जाती थी, लिखने में काफ़ी स्पष्ट दिखाई देता था। तो वो मेरा काम पहले ही कर देती थी, बढ़िया स्लेट को साफ़ कर देती थी और मुल्तानी मिट्टी से बढ़िया उसको पोत देती थी। A tiny अर्थन इंक पॉट, और मुझे एक छोटा सा इंक पॉट दे देती थी। And red pen, red pen means होता है लाल कलम, लाल कलम यहाँ पे रेड पेन का मतलब है नरकुल। नरकुल पहले हुआ करते थे दवात में जो डाली जाती जिससे हम लिखते थे, वो दे देते थे। और tie them in the bundles hand it to me, और मुझे एक बंडल माने एक पोटली बाँध देती थी। पहले बैग या बस्ते जो जिस तरीके से आज होते हैं बच्चों के पास, वैसे पहले नहीं हुआ करते थे। और वो मुझे एक बंडल में पूरा बाँध करके दे देती थी। After a breakfast of a thick, थोड़ा सा ब्रेकफास्ट सुबह का नाश्ता करने के बाद, स्टेल चपाती, स्टेल चपाती मीन्स होता है बासी रोटी, स्टेल मीन्स होता है बासी, चपाती मीन्स होता है रोटी, यानी बासी जो रोटी का नाश्ता करता था विद ए लिटिल बटर, माने थोड़ा सा बटर माने मक्खन के साथ, एंड शुगर स्प्रेड, और थोड़ा सा उस पर चीनी फैली हुई थी, मतलब चीनी और मक्खन के साथ जो बासी रोटी थी उसका नाश्ता करता था। ऑन it माने इसको लेकर के, इसको खा करके वी वेंट टू स्कूल, मैं स्कूल जाता था। बासी रोटी पे मक्खन थोड़ा, उस पर थोड़े चीनी होती थी और उसको खा करके मैं स्कूल जाता था। She carried several slates, sorry stale chapati with her for the village dog. वो क्या करती थी, मेरे साथ चल देती थी और सी कैरिड वो ले जाती थी सेवरल स्टेल माने कुछ बासी चपातियाँ रोटियाँ विथ हर माने अपने साथ, फॉर विलेज माने गाँव के डॉग्स माने कुत्तों के लिए, यानी गाँव के कुत्तों के लिए भी वो कुछ रोटियाँ बचा करके जो बासी रोटी होती थी उसको बचा करके अपने साथ ले जाती थी, शायद वो जो कुत्ते हैं उनको देंगी। नेक्स्ट स्टैंजा देखते हैं। My grandmother always went to school with me because the school was attach to the temple. मेरी दादी जी जो थी always went to school, school जाती थी विद मी मेरे साथ, बिकॉज माने क्योंकि the school was attach to the temple माने एक मंदिर से अटैच था, मतलब कि एक मंदिर था उसी के साइड में स्कूल था, तो मेरी दादी मेरे साथ जाती थी। द प्रीस्ट जो पुजारी था, टॉट अस वो मुझे बताता था, पढ़ाता था, सिखाता था कि अस द अल्फ़ाबेट माने alphabet and the morning prayer माने सुबह का जो प्रेयर था, जो प्रार्थना हुआ था, था उसके बारे में मुझे बताते थे। वाइल द चिल्ड्रेन जो बच्चे थे, sat in the row, row means होता है एक लाइन में बैठ जाते थे, अदर साइड माने एक दूसरे के तरफ, एंड वरामदा सिंगिंग मीन्स होता है वरामदे में गाया करते थे। इन द अल्फ़ाबेट माने अल्फ़ाबेट और प्रेयर माने प्रेयर, इन द सोरस माने सहगान मतलब साथ साथ। बच्चे जो थे एक लाइन में बैठ जाते थे, आराम से सब साथ साथ वही प्रार्थना गाया करते थे। My grandmother sat inside, मेरी माता भी उसी पास वाले जो मंदिर थे उसके अंदर चली जाती थी। रीडिंग द scriptures, और वो धर्म ग्रंथें यानी धार्मिक किताबें पढ़ा करती थी। काफ़ी धार्मिक प्रवृत्ति की महिला थी उसकी दादी। When we had both finish, जब हम अपना काम पूरा कर लेते थे, we would back, तो हम फिर से वापस घर के लिए चल देते थे, टुगेदर साथ साथ, दादी और वो लड़का साथ साथ चल देते थे। This time the village dog would meet us at the temple door. इस बार क्या होता था कि जब हम स्कूल से चलते थे तो जो डॉग हैं, जो कुत्ते हुआ करते थे, वो हमको दरवाजे पर ही, यानी टेंपल डोर मीन्स होता है टेंपल के दरवाजे पर ही, यानी मंदिर के दरवाजे पर ही मिल जाते थे। They followed us, followed means होता है वो मेरे पीछे पीछे, मेरा अनुसरण करना यानी मेरे पीछे पीछे चल देते थे। Our home माने घर को, ग्रोलिंग मीन्स होता है गुर्राना, एंड फाइटिंग मीन्स होता है लड़ते हुए, विद ईच अदर माने एक दूसरे से, एक दूसरे से लड़ते हुए और गुर्राते हुए मेरे पीछे पीछे चल देते थे। For chapatis we thrown to them, और चपाती जो थी हम उन पर फेंकते, जो चपाती ले जाती थी दादी उसको दे देती थी, वो उन कुत्तों को खिलाता था। तो कुत्ते जो थे आपस में गुर्राते रहते थे और लड़ते झगड़ते रहते थे, और ऐसे ही वो घर पहुंच जाता था। नेक्स्ट है स्टेंजा, सॉरी, uh, पैसेज यहाँ से। When my parents were comfortably settled in the city, they sent for us. जब मेरे माता पिता कंफर्टेबली मीन्स होता है आराम से सेटल इन द सिटी, शहर में स्थापित हो गए, कहने का अब तक घर वर बनवा लिया, आराम से जब स्थापित हो गए तो दे सेंट फॉर अस, तो वो मुझे भी ले गए। हम दोनों यानी दा, हम दादी दोनों लोग गए। That was a turning point in our friendship, ये टर्निंग पॉइंट था, ये एक मोड़ था इन our friendship माने हमारी मित्रता में। अब ये हमारी मित्रता में एक नया मोड़ आ गया था। ऑल्दो यद्यप we share the same room, हम एक ही रूम में रहते थे। अब क्या था, जो देहात की कल्चर है अब स्टार्ट हो जाता है यहाँ से शहरी कल्चर। इस स्टैंजा से शहरी कल्चर मतलब कि जो शहर की सभ्यता क्या है उसमें अब वहाँ से चेंजेस स्टार्ट हो जाता था। उस तो ये कहता है कि that was, जो पोता है उसे कहता है कि that was turning point in our friendship, हमारी जो मित्रता थी उसमें एक नया मोड़ आ चुका था। Although we shared in same room, यद्यपि हम एक ही कमरे में रहते थे। My grandmother no longer come to school with me, अब मेरी दादी जो थी मेरे साथ स्कूल नहीं जाती थी। I use to go an English medium school in a motor bus, हम मोटर बस से इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ने जाते थे। There was no dogs in the street, अब गलियों में कोई कुत्ते नहीं थे, यानी शहर में अब गलियों में कोई कुत्ते नहीं थे। And tooks to feeding sparrow in the courtyard in our city house, अब दादी क्या करती थी, फीडिंग मीन्स होता है चुगाती थी, यानी देती थी द स्पैरो माने गौरैया, यानी गौरैया चुगाती थी। कोर्टयार्ड में आंगन में ऑफ our city house माने जो सिटी का जो घर था, जो हमारा जो सिटी में घर था उसमें अब दादी खाली समय में क्या करती थी, गौरैया जो आ जाती थी, पक्षी जो आ जाते थे गौरैया, उसको दाना चुगाती रहती थी। ये यहाँ तक हो गया है।
As the years rolled by we saw less for each to other. As years rolled, जैसे जैसे साल व्यतीत होते गए, रोल्ड मीन्स होता है लुढ़कना, लुढ़कने का मतलब है ये है कि व्यतीत होना। जैसे जैसे साल व्यतीत होते गए, we saw less each other, हम एक दूसरे से हमारा जो मिलन होता था बहुत ही कम होता चला गया। फॉर सम टाइम माने कुछ समय, she continue to wake up and get me ready for school, वो कुछ समय तक लगातार मुझे उठाती रही और स्कूल के लिए तैयार करती रही। When I came back school, जब मैं स्कूल से आता था, वुड आस्क मी, वो मुझसे पूछती थी कि what teacher had, कि क्या आपके टीचर्स ने टॉट मी, मुझे पढ़ाया है। कि तो अब जैसे ही मैं स्कूल से अब आता था तो मुझसे पूछती थी कि आपके अध्यापक ने क्या पढ़ाया है। तो I would tell her English word and little things of western science and learning the law of gravity and Archimedes principle. अब मैं उनको क्या बताता था दादी को कि इंग्लिश के शब्द बताता था, इंग्लिश वर्ड माने अंग्रेजी के शब्द बताता था, little things of western science और पाश्चात्य जो विज्ञान थी उसके बारे में बताता था कि ये मुझे पढ़ाया गया है। Learning the law of gravity, gravity यानी गुरुत्वाकर्षण के नियम के बारे में, आर्किमिडीज के सिद्धांत, प्रिंसिपल मीन्स होता है सिद्धांत, आर्किमिडीज के सिद्धांत के बारे में बताता था। The world being round, the world being round माने और ये जो संसार है राउंड मीन्स होता है घूमता है, गोल गोल घूमता है, यानी ई टी सी एक्सेट्रा इस तरीके से, यानी ये चीज़ें पढ़ाई गई। This made her unhappy, जैसे ही मैंने ऐसा कहा तो दादी जी अनहैप्पी नाराज़ हो गई, यानी उनको ये सब चीज़ें पसंद नहीं थी कि भगवान के बारे में तो कुछ पढ़ाया ही नहीं गया, वही आर्किमिडीज, वही गुरुत्वाकर्षण और उनके सिद्धांत, ये सब दुनिया का पढ़ाया गया, भगवान के बारे में तो कुछ पढ़ाया ही नहीं गया। तो इससे दादी बहुत नाराज़ हो गई। She could not help me in my lesson, अब वो मेरे लेसन मेरी सहायता भी नहीं करती थी कि मेरे जो पाठ पढ़ाए जाते थे उनमें सहायता भी नहीं करती थी। क्यों? क्योंकि उनको इंग्लिश आती नहीं थी। She did not believe in things they could talk English and was distress, वो इसमें विश्वास नहीं करती थी। शी did not believe माने विश्वास नहीं करती थी, इन थिंग्स माने चीज़ों में, that taught in English school माने जो इंग्लिश स्कूल में पढ़ाया जाता था, जो भी इंग्लिश स्कूल में शिक्षा दी जाती थी, इंग्लिश स्कूल में पढ़ाया जाता था, वो उसमें कतई विश्वास नहीं करती थी। एंड वॉज डिस्ट्रेस, और वो बहुत दुखी थी। That there was no teaching about God, क्योंकि वहाँ भगवान के बारे में कुछ भी पढ़ाया नहीं जाता था। एंड द स्क्रिप्चर्स माने और धर्म की जो पुस्तकें थी उनके बारे में कुछ नहीं पढ़ाया जाता था। वन डे I announced, एक दिन घोषणा हुई कि that we were being given music lesson, कि आज हमको म्यूज़िक का पाठ पढ़ाया जाएगा। एक दिन क्या हुआ, मैंने दादी से कहा कि दादी आज हमको संगीत सिखाया गया है, संगीत सिखाया गया है। शी वॉज वेरी डिस्टर्ब, तो वो बहुत दुखी हो गई कि ये जो गाना गाने का काम ये तो वैश्याओं का काम होता है। तो इस वजह से दादी बहुत दुखी हो गई कि ये अब संगीत सीखेगा।
तो बहुत दुखी हो गई। To her music was lewd association, ये जो संगीत है ल्यूड एसोसिएशन में होता है बहुत ही बेकार, बहुत ही ये जो है असभ्यता का काम है। It was the monopoly of harlots and beggars and not meant for gentle folks. उन्होंने बताया कि यह जो काम है ये भिखारियों तथा वैश्याओं का, ये जो हार्लॉट्स मीन्स होता है वैश्या होता है, बेगर्स मीन्स होता है भिखारी, यानी उन्होंने कहा ये जो संगीत जो है ये भिखारियों तथा वैश्याओं का एकाधिकार है, यही उनका काम है। And not meant for gentle folks, gentle folks मतलब सज्जन लोगों का इससे कोई मतलब नहीं होता। उन्होंने कहा तो नहीं, लेकिन अपने दिमाग में खूब काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो गई हुई और उन्होंने सोचा कि ये तो जो काम है ये गाना गाने का, ये तो भिखारियों और वैश्याओं का काम है। इस वजह से बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गई। शी हैड नथिंग, उन्होंने कहा तो कुछ भी नहीं, लेकिन हर साइलेंस मीन डिसअप्रूवल, लेकिन उनके जो स्तब्ध यानी चुप रहने, साइलेंस में तो चुप रहने का मतलब डिसअप्रूवल मीन्स होता है नाराज़गी, या उनका ये बिल्कुल मन बिल्कुल नहीं था कि ये संगीत सीखे, यानी उनकी इस नाराज़गी ने उनके जो शांतिपूर्ण ने उत्तर दिया कि जो दादी थी वो बहुत ही नाराज़ थी। She already talk sorry she rarely talk me after that. She rarely means होता है कभी कभी, अब वो मुझसे कभी कभी बातें करती थी। आफ्टर दैट माने उसके बाद, उसके बाद वो मुझसे अब कभी कभी बातें करती थी। यहाँ तक रखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम पूरे चैप्टर को कवर करेंगे। काफ़ी मेहनत से इस वीडियो को बनाया जा रहा है और बनाया भी गया है, इसलिए अगर चैप्टर अच्छा लगे तो उसको सब्सक्राइब करें, क्योंकि इससे आपको जो लेटेस्ट अपडेट है वो मिलती रहेगी हर वीडियो की। Thank you, thank you so much and take care.